Hey friends, welcome in educational channel by Ritashu. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम फ्रेंड्स सीखने वाले हैं कन्वर्ट इनटू fractions एंड हमें किसको कन्वर्ट करना है fractions में। देखिए ये लिख रखे हैं कुछ नंबर्स percentage में, तो जो ये नंबर percentage में लिख रखे हैं दैट मीन्स हमें percentage को fractions में चेंज करना है। ये क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता है convert percentage into fractions. Okay, so without wasting much time सीखते हैं कि इन्हें कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो, जो कि इसका ए पार्ट है वो है 25%। तो जब भी ऐसे दिया हो क्वेश्चन 25% और हमें इसे चेंज करना हो percentage में, तो वेरी सिंपल, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, percentage का साइन जो यहाँ पर लगा है इसको हटा देंगे और अपॉन में लगाएंगे 100। सो सिंपल। नाउ अब हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100। तो फाइनली आंसर हमारा वन अपॉन फोर, जो कि एक फ्रैक्शन है, और ये हमारा आंसर है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा क्या करना है। percentage के साइन को हटाना है, डिनोमिनेटर में 100 लगाना है, एंड then अगर फ्रैक्शन सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है तो उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद फाइनली जो फ्रैक्शन आएगा वो हमारा होगा आंसर। बी पार्ट है हमारा 20%, तो इसको भी हम एज इट इज़ ही करने वाले हैं। percentage का साइन हटाएंगे, 20 हम लिखेंगे ऊपर न्यूमरेटर में एंड डिनोमिनेटर में हम लिखेंगे 100। तो ये हो गया 20 अपॉन हंड्रेड। अब इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कट हो गई। अब हमारे पास बचा टू बाय टेन, इसको भी हम लोएस्ट टर्म में, लोएस्ट, लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन। तो फाइनली हमारे पास आंसर आया वन बाय फाइव। तो ये आया हमारा फ्रैक्शन। 20% को फ्रैक्शन में जब हमने चेंज किया तो हमारे पास रिजल्ट आया वन बाय फाइव। नेक्स्ट है हमारा थर्टी अपॉन हंड्रेड परसेंट। ये ऑलरेडी फ्रैक्शन में ही है, लेकिन यहाँ पे परसेंट है तो परसेंट को हटाकर इसे हमें पूरी तरह से फ्रैक्शन में चेंज करना है। तो थर्टी अपॉन हंड्रेड, अब ये हंड्रेड तो वो है जो यहाँ पे ऑलरेडी है, लेकिन हमने percentage को हटाया है तो मल्टीप्लाई करके वन मोर हंड्रेड आएगा डिनोमिनेटर में।
अब कट करो, इस ज़ीरो से कट हो गई ये ज़ीरो, ऊपर हमारे पास बच गया थ्री और नीचे हंड्रेड को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा थाउजेंड। ये है हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी परसेंट, लेकिन इसको मैं सॉल्व नहीं करूँगी, ये है आप लोगों के लिए होमवर्क। जो भी इसको होमवर्क में करके इसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेगा उसका मैं मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीडियो में नाम लूँगी। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, ये है हमारा six is to one by four percent. तो इसको हम करेंगे कन्वर्ट फ्रैक्शन में, लेकिन सबसे पहले ये है मिक्स नंबर या फिर इसको हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। तो इसको हमें चेंज करना पड़ेगा फ्रैक्शन में। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन में फोर परसेंट। अब क्योंकि ये परसेंट है तो इसको हटाएंगे और डिनोमिनेटर में क्या लगाएंगे, hundred. Very good. Twenty five upon four तो ऑलरेडी है, हंड्रेड हमने तब लगाना है क्योंकि percentage को हटाया है, तो ये हो गया इस तरह से। नाउ ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड। न्यूमरेटर में बचा हमारे पास ओनली वन एंड डिनोमिनेटर में बचा फोर फोर जा सिक्सटीन, तो one upon sixteen is our final answer. And अब है हमारा लास्ट पार्ट, मैं इसको सॉल्व कर रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो वीडियो को यहीं पॉज करके खुद से सॉल्व करके देखिए एंड मैच करिए कि क्या आपका और मेरा आंसर सेम आता है। तो सबसे पहले मिक्स नंबर मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इसको हम चेंज करेंगे फ्रैक्शन में। वन फाइव जा five, five plus two is seven, तो ये हो गया हमारा सेवन अपॉन में फाइव परसेंट। अब क्या करना है, परसेंट को हटाना है, तो सेवन अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई हंड्रेड। अब सेवन और हंड्रेड और फाइव में कुछ भी कॉमन नहीं है जो हम इसको लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करें, ठीक है। तो हम इसको सिंपली लिख देंगे, ऊपर सेवन और नीचे हंड्रेड फाइव जा five hundred. Seven upon five hundred is our final answer. तो आज हमने सीखा कि परसेंटेजेस को किस तरह से हम लोग फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. Have a good day.